बच्चों, कक्षा 9वीं गणित विषय के अंतर्गत निदानात्मक कक्षाओं हेतु जो मॉड्यूल सत्र 2023-24 के लिए जारी किया गया है, उसके अंतर्गत अध्याय 9 वृत्त के अंतर्गत वैकल्पिक प्रश्नों का यहाँ पे हम अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें पहला प्रश्न आप देख रहे हैं कि सही विकल्प चुनकर लिखना है। तीन असंरेख बिंदुओं से होकर जाने वाले वृत्तों की संख्या है, तो वह होती है एक। और ऑप्शन बिल्कुल सही है। यदि हम एक वृत्त देखें तो यहाँ पे तीन असंरेख बिंदु से केवल एक और एक ही वृत्त जा सकता है, यह प्रूफ भी किया जा चुका है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, अर्धवृत्त पर बना कोण होता है। तो यहाँ यदि हम अर्धवृत्त बनाएं, अर्धवृत्त और यहाँ इस पे अर्धवृत्त पे एक कोण बनाएं तो कोण का माप होती है 90 अंश के बराबर, यानी ये समकोण होता है। तो इसका तीसरा जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा। इसके बाद किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल होता है, तो ये एक वृत्त है जिसमें चक्रीय चतुर्भुज बना हुआ दिखाई देता है, और यदि इनके कोणों की मापों का योगफल किया जाए तो इनके कोणों की मापों का योगफल होता है 360 अंश के बराबर। इसके चारों कोणों का योगफल होगा। अब यदि इसमें हम सम्मुख कोण की बात करते हैं तो सम्मुख कोण अर्थात आमने सामने, तो आमने सामने का जो कोण का योगफल है वह 180 अंश के बराबर होता है। तो इसका जो आंसर है वह होगा बा 180 अंश। चलिए बात करते हैं हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करने वाले प्रश्नों की, जिसमें पहला प्रश्न है, किसी वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को खालिस्तान करता है। तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा बच्चों समद्विभाजित करता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का खालिस्तान होती है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सबसे बड़ी जीवा यदि खींचा जाता है तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा केंद्र से होकर जाती है, और ये जो केंद्र से होकर जाने वाली जीवा है उसको हम कहते हैं व्यास। तीसरा प्रश्न, इसमें यदि किसी वृत्त की त्रिज्याएं बराबर हों तो वे खालिस्तान होते हैं। तो यदि किन्हीं दो वृत्तों की त्रिज्याएं आप देखते हैं, अगर इनकी त्रिज्याएं बराबर होती हैं तो त्रिज्याएं बराबर होने पर दोनों वृत्त सर्वांगसम हो जाते हैं, दोनों एक दूसरे के ऊपर ढक लेते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों चौथे नंबर का, जिसमें वृत्त की परिधि के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को वृत्त की खाली स्थान कहते हैं। तो बच्चों इसे हम कहते हैं वृत्त की जीवा। देखते हैं हम यहाँ पे हमने एक वृत्त बनाया है, इसमें किन्हीं दो बिंदुओं को यदि आपस में हम मिला देते हैं तो ये इसकी जीवा कहलाती है। यहाँ पे प्रश्न क्रमांक 3 की, जिसमें एक शब्द और वाक्य में उत्तर देना है। तो एक वृत्त जिस तल पे स्थित होता है उसे कितने भागों में विभाजित करता है। तो एक वृत्त देखते हैं जिसमें पहला भाग तो ये अंदर वाला कहलाएगा और दूसरा भाग ये बाहर वाला कहलाएगा। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वह होगा दो, दो भागों में विभाजित करता है किसी तल को वृत्त। दूसरा प्रश्न है, 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से 3 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित जीवा की लंबाई क्या होगी। तो यहाँ पे यदि हम वृत्त देखें, जीवा बना दें और इसमें जीवा की जो दूरी है वो 3 सेंटीमीटर बताना है और वृत्त की जो त्रिज्या है 5 सेंटीमीटर के बराबर है। तो इस जीवा ए बी की लंबाई हमें ज्ञात करना है। तो ये हम जीवा की लंबाई ज्ञात करने के लिए यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहे हैं, जिसको हम कह रहे हैं ओ एम ए, और इस समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस का प्रमेय लगाते हैं, अर्थात कर्ण का वर्ग यानी ओ ए का वर्ग बराबर लंब ओ एम का वर्ग धन आधार ए एम का वर्ग। यदि हम देखते हैं कि यहाँ पे ओ ए का वर्ग अर्थात 5 का वर्ग लिखेंगे बराबर ओ एम का वर्ग तीन का वर्ग लिखेंगे और ए एम का वर्ग यहाँ से ज्ञात होगा। तो पाँच का वर्ग होगा पच्चीस और तीन का वर्ग नौ, पक्षांतर कर देते हैं और यहाँ ए एम के वर्ग के बराबर होगा। पच्चीस में से नौ घटाने पर सोलह प्राप्त हो जाता है, जो कि ए एम के वर्ग के बराबर होगा। तो यहाँ से वर्गमूल लेंगे तो ए एम का वर्ग घटाने पर वर्गमूल सोलह का मान होगा चार के बराबर। तो चार सेंटीमीटर यहाँ पे ए एम का मान आ गया। अब ए एम का दुगना करना पड़ेगा क्योंकि जीवा पर डाला गया लंब केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करता है, तो ए एम और बी एम का योग करना पड़ेगा, अर्थात चार धन चार करना पड़ेगा, जिससे चार और चार आठ सेंटीमीटर आंसर निकल के आएगा। तो यहाँ जो जीवा की लंबाई है वह होगी आठ सेंटीमीटर के बराबर। आइए प्रश्न क्रमांक तीन देखें, जिसमें दो सर्वांगसम वृत्तों की त्रिज्याओं में क्या संबंध होता है बताना है। दो सर्वांगसम वृत्त हैं ये और इनकी त्रिज्याएं आप देख रहे हैं, दोनों त्रिज्याएं बराबर बराबर होती हैं। तो ऊपर हमने एक प्रश्न भी देखा था। इसके बाद चौथा प्रश्न है, यह जीव वह जीवा जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती है। यहाँ पे एक वृत्त में जीवा इसके केंद्र से होकर यदि जाती है तो ये इसका क्या कहलाती है, तो इसे हम कहते हैं व्यास। बच्चों ये थे तीसरे प्रश्न के आंसर। प्रश्न क्रमांक चार देख रहे हैं, जिसमें सही जोड़ी हमने बनाना है। प्रश्न क्रमांक एक है, अर्ध वृत्त का कोण होता है, तो अर्धवृत्त पर बना कोण नब्बे अंश का होता है। इसके बाद चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश हमने आपको बताया है। इसके बाद एक वर्ग होता है, तो यहाँ पर जो वर्ग होता है वह होता है चक्रीय समचतुर्भुज और वृत्त की सबसे बड़ी जीवा व्यास होती है। इसके बाद इसमें हम मिलाएंगे किसी जीवा का लंब आर्धक वृत्त के केंद्र से होकर जाता है। इसके बाद हम अंतिम दो बराबर वृत्तों की त्रिज्याएं बराबर होती हैं। पांचवें प्रश्न सत्य एवं असत्य लिखिए में पहला प्रश्न है, केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड वृत्त की त्रिज्या होती है, तो यह कथन बिल्कुल असत्य है। दूसरा प्रश्न देख रहे हैं, जिसमें यदि एक वृत्त की तीन बराबर चापों में काट दिया जाए तो प्रत्येक चाप दीर्घ चाप होती है, तो यह कथन भी असत्य है। इसके बाद हम देख रहे हैं कि दीर्घ वृत्तखंड में आंतरिक कोण न्यून कोण होता है, तो यहाँ पे जो दीर्घ वृत्तखंड में आंतरिक कोण होता है वह होता है न्यून कोण, तो यह कथन आपका बिल्कुल सत्य है। इसके बाद वृत्त की समान जीवाएं केंद्र पर समान कोण अंतरित करती है, यह कथन भी सत्य होगा। इसके बाद वृत्त की सबसे बड़ी जीवा त्रिज्या कहलाती है, नहीं यह व्यास कहलाती है, तो यह कथन कैसा होगा, असत्य होगा। बच्चों ये थे आपके वैकल्पिक प्रश्न अध्याय नौ के अंतर्गत। यदि आपको वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।